हेलो बच्चों, let's see this question. The question says what is the importance of epizoic alga to tree dwelling sloth. इस क्वेश्चन में हमें यह बताना है कि क्या इंपॉर्टेंस होता है epizoic alga का ट्री ड्वेलिंग sloth के लिए। तो आइए इस क्वेश्चन का जो है आंसर देखते हैं। सबसे पहले जो हम बात करेंगे इस क्वेश्चन में की कॉन्सेप्ट की, की कॉन्सेप्ट की बात करते हैं। तो इस क्वेश्चन में हमारे की कॉन्सेप्ट हो जाएगा सिम्बायोटिक, सिम्बायोटिक रिलेशनशिप। तो अगर हम यहाँ पे बात करें जो सिम्बायोटिक रिलेशनशिप ये क्या होता है, तो इसमें क्या होता है, टू ऑर्गेनिज्म जो होते हैं, टू ऑर्गेनिज्म जो होते हैं साथ में रहते हैं और एक दूसरे को जो है इनको क्या होता है, सिम्बायोटिक रिलेशनशिप से फायदा मिलता है एक दूसरे को। यानी कि जो टू ऑर्गेनिज्म होंगे साथ में रहने वाले एक दूसरे को क्या करते हैं, फायदा पहुंचाते हैं। और जिसमें से एग्जाम्पल जो है यहाँ पे epizoic alga और ट्री ड्वेलिंग जो है sloth हो सकते हैं। तो जो epizoic alga और ट्री ड्वेलिंग sloth होते हैं इनके पास क्या होता है, सिम्बायोटिक रिलेशनशिप होता है and are getting benefit from each other for their survival. और ये दोनों एक दूसरे को क्या करते हैं, फायदा पहुंचाते हैं ताकि एक दो एक दूसरे का क्या रहे, सर्वाइवल बना रहे। उसके बाद अगर हम यहाँ पे बात करते हैं epizoic alga की, तो epizoic जो होते हैं ऐसे ऑर्गेनिज्म होते हैं जो ग्रो करते हैं, ग्रो करते हैं और कह सकते हैं रहते हैं on the body surface, on the body surface of other animals. जैसे कि जो कह सकते हैं अदर एनिमल्स यानी कि नॉन पैरासिटिकली रहेंगे, यानी कि ये सिम्बायोटिक की तरह रहेंगे, सिम्बायोटिक रिलेशनशिप में रहेंगे ये, ना कि यहाँ पे पैरासिटिकली रहेंगे। उसके बाद ये जो है क्या होता है, epizoic alga की बात करें, जैसे कि एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे ये जो है यहाँ पे हम ले सकते हैं ट्राइकोफिलस, ट्राइकोफिलस और ट्राइकोफिलस वेलकेरी। तो यहाँ पर जो है ये क्या होता है, एक epizoic जो है यहाँ पे एक एल्गा होता है, कौन, यहाँ पे ट्राइकोफिलस जो है वेलकेरी होता है ये। और ये जो है सिम्बायोटिकली रहते हैं विथ अर्बो, विथ अर्बोरियल अर्बोरियल यानी किसकी बात हो रही है यहाँ पे? ट्री ड्वेलिंग जो स्लोथ होता है उसके बारे में बात किया जा रहा है। और यहाँ पे क्या होता है, ये जो epizoic alga होता है प्रोवाइड करता है, ये जो है प्रोवाइड करता है ग्रीन, ग्रीन और कह सकते हैं greenish colouration, greenish colouration to the fur of the, fur of the sloth. जो स्लोथ होता है उसके फर को ये क्या प्रोवाइड करता है? ग्रीनिश कलरेशन। और ये जो ग्रीन कलर होता है वो कवर करता है और कह सकते हैं हेल्प करता है कैमोफ्लेज होने में, यानी कि कोई भी अगर दुश्मन आता है तो उससे क्या होगा, कैमोफ्लेज हो जाएगा। ग्रीन, ग्रीन अगर दिखता है तो जो यहाँ पे इसका शिकार करने आएगा उसको पहचान नहीं पाएगा स्लोथ को। तो इस तरह ये क्या होता है, कैमोफ्लेज करेगा, इसमें हेल्प करेगा। और ये जो है यहाँ पे हम बात करें, अगर epizoic alga जो है यहाँ पे ग्रीनिश कलर दे रहा है, यानी कि ग्रीनिश कलरेशन दे रहा है स्लोथ को, और किसको दे रहा है, फर ऑफ स्लोथ को, तो यहाँ पे जो है epizoic alga भी है बेनिफिट उसको मिल रहा है। कैसे? क्योंकि ये जो स्लोथ होती है उसको क्या मिलता है यहाँ पे, शेल्टर जो है, शेल्टर जो है देती है किसको, यहाँ पे epizoic alga को। तो यहाँ पे क्या मिलता है, शेल्टर मिलता है और एडिक्वेट अमाउंट ऑफ वाटर भी मिलता है किसे, epizoic alga को। और ये ज़रूरी होता है epizoic alga के लिए ताकि उसका ग्रोथ और एक्स्ट्रा न्यूट्रिएंट्स जो है वो मिलता रहे और यहाँ पे ग्रोथ होती रहे। तो यहाँ पे हमने देखा कि ये दोनों क्या रहते हैं, जो epizoic alga होते हैं, ट्री ड्वेलिंग स्लोथ होते हैं, वो सिम्बायोटिक जो है रिलेशनशिप में रहते हैं, एक दूसरे को क्या करते हैं, फ़ायदा पहुंचाते हैं। तो यहाँ पे अगर epizoic alga जो है ग्रीनिश कलरेशन देता है फर ऑफ स्लोथ को, तो स्लोथ क्या देता है, शेल्टर देता है, साथ ही साथ वाटर देता है। सो, इस क्वेश्चन में हमें पूछा गया था कि what is the importance of epizoic alga to tree dwelling sloth. तो हम ऐसे बोल सकते हैं कि ये जो देता है gives protective, gives protective coloration, coloration to the sloth, to the sloth, यानी कि क्या देता है, प्रोटेक्टिव जो है कलरेशन देता है स्लोथ को। और हमने देखा कि ये जो कलरेशन होता है वो कैसे जो है यूजफुल होता है। So we have proved this question, what is the importance of epizoic alga to tree dwelling sloth. Hope you understood it well. Best of luck.